नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. बात कर रहे हैं राक्षस गण की। वैसे तो गण तीन तरह के होते हैं, देवगण, मनुष्यगण और राक्षस गण। तो मनुष्य को तीन श्रेणियों में बांटा गया है। गण के आधार पर ही मनुष्य का स्वभाव और चरित्र भी होता है। क्या आपको पता है राक्षस गण सबसे खास होते हैं और अश्लेषा, विशाखा, कृतिका, मघा, ज्येष्ठा, मूल, धनिष्ठा, शतभिषा नक्षत्र में जन्म लेने वाले राक्षस गण के होते हैं। हमारे ज्योतिष शास्त्र के अनुसार व्यक्ति के जन्म के समय जो नक्षत्र मौजूद होते हैं उनके आधार पर ही हमारा गण निर्धारित होता है। और जो मनुष्य राक्षस गण के होते हैं वो सबसे खास हैं, क्योंकि राक्षस गण वाले प्रेम करने वाले और अपने आसपास मौजूद नकारात्मक शक्तियों को पहचानने वाले होते हैं। यानी इनकी सिक्स्थ सेंस जो होती है बहुत ही ज़्यादा एक्टिव होती है। आप पुरुष हो महिला हो, राक्षस गण के हैं, इसका मतलब है आपको मनुष्य को पहचानने की शक्ति कुछ ज़्यादा है औरों की अपेक्षा। आप बहुत जल्दी ही किसी को परख लेते हैं, उनके मन में कैसा चल रहा है, वो धोखा देंगे या नहीं देंगे या मित्रता निभाएंगे। अगर हम बात करें मनुष्य और देवगण की तुलना में कुछ ज़्यादा ही अच्छे होते हैं राक्षस गण वाले। बुरी शक्तियों का आभास बहुत जल्दी हो जाता है और किसी भी मनुष्य को पहचानने की क्षमता भी सबसे ज़्यादा होती है। सिक्स्थ सेंस इनमें ज़्यादा एक्टिव होता है और विपरीत हालात में भी डटकर खड़े रहते हैं। सबसे अच्छी बात होती है राक्षसगण की, हमेशा डटे रहते हैं, आर या पार, साहसी, मजबूत इच्छा शक्ति। और आपके राक्षस गण वालों के जीने का जो तरीका है वह स्वच्छंद होता है, किसी के अंदर अधीन रहना बिल्कुल भी पसंद नहीं होता। और राक्षस गण वालों को कभी-कभी तो निगेटिव शक्तियाँ आभास भी होती हैं और उन्हें सपनों के माध्यम से भी दिखाई देती हैं। लेकिन एक चीज़ है कि जब आप विवाह के लिए कुंडली का मिलान करते हैं तो राक्षस गण वालों का मनुष्य गण से शादी नहीं करनी चाहिए, वरना जो मनुष्य गण है उनको थोड़ा कष्ट होगा, क्योंकि राक्षस गण वाले थोड़े भारी पड़ेंगे। अगर सेम टू सेम गण है तब तो बहुत अच्छा है, और देवगण के साथ राक्षस गण का विवाह के लिए भी ठीक है, लेकिन थोड़ा बहुत यहाँ पर टकराव की स्थिति बनी रहती है। और अगर देवगण दोनों ही, राक्षसगण दोनों ही हैं तो फिर अच्छा है, दोनों में बहुत प्रेम रहेगा, क्योंकि इन दोनों का विचार एक ही होगा और एक दूसरे को भली भांति समझ पाएंगे।
तभी तो हमारे हिंदू धर्म में कुंडली मिलाने का विशेष विधान है कि अच्छे से गुण मिल जाए, बात विचार व्यवहार मिल जाए, ताकि आगे चलकर दाम्पत्य जीवन में कोई कष्ट ना हो, कलह क्लेश ना हो और घर परिवार भी भरा पूरा रहे, कहीं कोई टकराव की स्थिति ना पैदा हो। तो राक्षस गण वाले होते हैं खास, इनकी इतनी शक्तियाँ ना मनुष्य में है। देवताओं की श्रेणी में जो आते हैं देवगण वाले, वो तो देवता हो गए।
दोस्तों, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। हम फिर मिलेंगे। धन्यवाद।